हाँ जी, स्वागत है आप सभी का चाय और Code में और स्टार्ट करते हैं हमारी एक और वीडियो कंटिन्यूएशन में है हमारी चाय और react वाली सीरीज़ में हम बना रहे हैं हमारा मेगा प्रोजेक्ट। तो ऑलमोस्ट सेटअप हमने कर लिया है, काफ़ी हमने डिटेल में चर्चा करी एनवायरनमेंट वेरिएबल पे क्या क्या आप आगे प्रोडक्शन में प्रॉब्लम्स फेस कर सकते हो ताकि आप एक अच्छे प्रोग्रामर डे वन पे कंट्रीब्यूट करने वाले प्रोग्रामर बनो। अब यहाँ पे हम चलेंगे हमारी नेक्स्ट जर्नी पे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट जर्नी है और यहाँ पे हमें काफ़ी Code लिखना पड़ेगा। अब Code लिखने का जो प्रोसेस है वो बड़ा ही सिंपल है, लेकिन किस तरह से लिखा जाता है वो मैं आपके साथ में शेयर करता हूँ। तो देखिए, हम यूज़ कर रहे हैं appwrite। appwrite के अंदर मल्टीपल सर्विसेज हैं, डेटाबेस रिलेटेड सर्विसेज है, ऑथेंटिकेशन रिलेटेड सर्विसेज हैं, चीज़ों को अपलोड डाउनलोड करने के रिलेटेड सर्विसेज है, तो हम सबके बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट आता है, कई बार, हर बार नहीं आता है, कई बार आता है वेंडर लॉक इन का। तो Code कुछ इस तरह से लिखना है कि कल को अगर आपकी ऐप का ऑथेंटिकेशन सिस्टम आपको निकालना पड़े appwrite से बाहर, तो भी आपकी एप्लीकेशन कंटिन्यूसली चल पाए और इतना ज़्यादा पूरी एप्लीकेशन में प्रॉब्लम ना आए। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस होता है सर्विसेज का। तो सर्विस क्या है? कुछ नहीं है, एक क्लास बनती है और कुछ नहीं है। अब हर लैंग्वेज में बनती है, javascript में भी उसी तरह से बनती है, जावा में भी बनती है। तो सर्विसेज बनाई जाती है। वो सर्विसेज कुछ इस तरह से बनाई जाती है कि वहाँ से हम कुछ मेथड एक्सपोर्ट करते हैं, उन मेथड के अंदर क्या हो रहा है इससे किसी को कोई मतलब नहीं होता है, बस क्या क्या डेटा चाहिए वो मुझे बताओ, मेरा मेथड यूज़ करो, दैट्स इट. अब मैं appwrite से बात कर रहा हूँ, फायरबेस से बात कर रहा हूँ, मेरे कस्टम डेटाबेस से बात कर रहा हूँ, आपको बाकी एप्लीकेशन को इससे मतलब ही नहीं होता है। तो इसको मैं हाफ पोर्शन में इसको इंप्लीमेंट करके दिखाऊंगा, हाफ पोर्शन में आपको इसको फर्दर अपडेट करना है। तो बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, बहुत मज़ा आता है इसके अंदर। तो चलिए सबसे पहले तो हम बात करते हैं हमारे appwrite के बारे में। तो ये है हमारा appwrite का डॉक्यूमेंटेशन। अब आप डॉक्यूमेंटेशन देखेंगे तो बड़े अच्छे ही कैटेगराइज कर रखा है ये। अब जैसे यहाँ पे ऑथेंटिकेशन है, स्टोरेज है, डेटाबेस है, तो अलग-अलग चीज़ों को जिसके बारे में भी आपको पढ़ना है आप पढ़ सकते हैं। अब जैसे मुझे पढ़ना है ऑथेंटिकेशन कैसे करना है, तो जैसे मैं ऑथेंटिकेशन पे क्लिक करता हूँ ये मेरा ऑथेंटिकेशन आ जाता है। अब देखिए ऑथेंटिकेशन में यहाँ सबसे पहले जो दे रखा है वो है अपना ये गेटिंग स्टार्टेड गाइड और उसके बाद है अकाउंट एंड यूजर एपीआईज, तो उसके बारे में भी देखेंगे। बट यहाँ पे कुछ एक बेसिक Code है कि आपको ये तो चाहिएगा चाहिएगा। अब इस Code को अगर आप गौर से देखेंगे तो एक्चुअली में पहले एक क्लाइंट बनाना पड़ता है। जैसे ये क्लाइंट बन जाता है उसके अंदर आपको चाहिए एंड पॉइंट्स और एक प्रोजेक्ट। तो एंड पॉइंट्स में लगता है हमारा एंड पॉइंट जो हमने एनवायरनमेंट वेरिएबल में ऑलरेडी इंजेक्ट कर रखा है। प्रोजेक्ट आईडी आपको देना पड़ता है यहाँ पे, वो हम एनवायरनमेंट वेरिएबल से वापस से उठा लेंगे, हमने रख रखा है वहाँ पे। उसके बाद एक बनता है अकाउंट। अच्छा, अकाउंट बनेगा कब? जब आपके पास क्लाइंट होगा। तो पहले क्लाइंट चाहिएगा, क्लाइंट इस तरह से मिलेगा हमें और फिर एक अकाउंट बनेगा। और फिर इस अकाउंट पे मैं क्या कर सकता हूँ, मेथड कॉल कर सकता हूँ कि डॉट क्रिएट। तो हमारा एक अकाउंट क्रिएट हो जाएगा जिसके पास एक आईडी ले लेंगे, तो आईडी यहाँ से आ जाएगी, यूनिक आईडी ले लेंगे, जैसे हमने नैनो आईडी ली थी एक पिछले प्रोजेक्ट में। तो देखा पुराने कॉन्सेप्ट काम में आ रहे हैं। और यहाँ पे इसने स्ट्रिंग में ईमेल आईडी और पासवर्ड दे दिया, तो स्ट्रिंग में ले लीजिए। आपको कुछ भी एन्क्रिप्शन वगैरह का ध्यान नहीं रखना है, appwrite अपने आप ध्यान रखेगा। ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है यहाँ पे। तो इसी को यूज़ करते हुए हम एक्चुअली में अपने Code पे चलते हैं और Code के अंदर हम अपना काम करेंगे।
तो देखिए, क्योंकि मैं यहाँ पे सर्विस बनाना चाहता हूँ तो वो सर्विस क्या है, appwrite रिलेटेड है। तो सोर्स के अंदर मैं एक नया फोल्डर ही बना देता हूँ पूरा कि appwrite रिलेटेड जो भी काम होगा वो यहाँ पे करेंगे। तो ये हो गया हमारा appwrite। अब इस appwrite के अंदर पहला जो सबसे पहला फोल्डर हम बनाएंगे वो होगा हमारा ऑथ, और auth dot J S, क्योंकि कोई जे एस एक्स है नहीं, प्योर प्योर सर्विस बनेगा। कई लोग इसका नाम auth underscore service underscore J S या सर्विस डॉट जे एस इस तरह भी रखते हैं, कोई इतना खास फ़र्क नहीं है। अब देखिए, मुझे पता है कि मुझे प्रोजेक्ट आईडी, डेटाबेस आईडी काफ़ी चीज़ें लगेगी, तो मुझे पता है कि वो सारी चीज़ें मैंने कॉन्फ में दे रखी है, जो कि मैंने एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट कर रखा है, तो मैं डायरेक्ट ही कॉन्फ को यहाँ पे ले सकता हूँ। तो कहाँ से मुझे मिलेगी, एक डायरेक्टरी बैक जाना पड़ेगा और कॉन्फ डॉट जे एस के अंदर मेरे पास वो वैल्यूज़ अवेलेबल है। ठीक है, कॉन्फ मेरे पास आ गया है यहाँ पे। अब बस इतना सा ध्यान रखिएगा कि कॉन्फ के अंदर हमने इसको कॉन्फ ही बोला है, कॉन्फिग नहीं बोला है, तो <laughs> प्लीज़ सजेशंस पे जाइएगा, वहाँ पे ध्यान रखिएगा। दूसरी चीज़ मुझे पता है डॉक्यूमेंटेशन से, मुझे ये फर्स्ट लाइन चाहिए, तो फर्स्ट लाइन आप चाहे तो यहाँ से ले सकते हैं, चाहे तो खुद लिख लीजिए, आपका जैसा मन करे वैसा कीजिए। तो क्लाइंट मिल गया, अकाउंट मिल गया, आईडी मिल गया। अब देखिए, करने को तो हम ये काम भी कर सकते हैं, एज it is इसको उठाइए यहाँ से, कॉपी कीजिए और यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, आपको कोई इशू नहीं है, आपके पास सारा काम हो जाएगा। लेकिन ये काम तो आप कहीं पे भी कर सकते थे, लेकिन रीज़न क्या है इसकी सर्विस बनाने का कि अगर मैं इसको एक बार काम में ले लूँगा तो ये अकाउंट डॉट क्रिएट यहाँ तो मैनुअली देना पड़ेगा, तो जो रजिस्टर मेरा जो कंपोनेंट बनेगा वहाँ पे मुझे ये सब एक्सपोज करना पड़ेगा। तो थोड़ा सा इशू आ सकता है कि हर जगह आपका यूआई भी इंजेक्ट हो रखा है, आपका बिजनेस लॉजिक भी इंजेक्ट हो रखा है, तो कई बार ये बहुत ही प्रॉब्लम कर देता है। तो इससे बेटर अप्रोच क्या है, इसको इस तरह से ना लिखें, ये थोड़ा सा हमारा Code इंप्रूवमेंट है। जो बोलते हैं ना कि सर मुझे quality Code लिखना सिखाइए, वो इस तरह से ही लिखा जाता है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम एक एक्सपोर्ट करते हैं यहाँ पे क्लास, और क्लास का नाम देते हैं हम ऑथ सर्विस। अब क्लास का नाम आप कुछ भी दीजिए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये बन गई हमारी क्लास। दूसरी चीज़, हम इस क्लास को सीधा एक्सपोर्ट कर देते हैं, तो एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट और क्लास का नाम दे देते हैं, तो ऑथ सर्विस हम यहाँ पे दे देते हैं। ठीक है, ये हमने ऑथ सर्विस। अभी क्या करा, सिंपली क्लास बनाई, एक्सपोर्ट कर दिया। अच्छा, आपने क्लास तो बना ली और सीधे के सीधे एक्सपोर्ट कर ली, तो इस क्लास को जो भी यूज़ करेगा उसको एक नया ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा इस क्लास से। हाँ जी, तभी तो सारे मेथड वो एक्स, यूज़ कर पाएगा वहाँ पे। तो क्यों ना मैं ऐसा करूँ कि सीधा एक ऑब्जेक्ट बना के एक्सपोर्ट कर दूँ, वो बेटर अप्रोच रहेगा कि उसको कुछ करना ही नहीं है, डायरेक्टली ऑब्जेक्ट को ही इंपोर्ट कर लो और ऑब्जेक्ट पे सारे मेथड्स लगे लगाए हैं। तो वो किस तरह से होगा, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक बना लेता हूँ ऑथ सर्विस। तो ये हमारा लोअर केस है क्योंकि इसको मैं बनाऊंगा न्यू यूज़ करके, न्यू ऑथ सर्विस। अब क्या करूंगा, ये जो लोअर केस वाला ये ऑब्जेक्ट है, तो इस ऑब्जेक्ट को सीधे ही मैं यहाँ पे एक्सपोर्ट कर दूंगा। तो जो भी इसको इंपोर्ट करेगा उसको क्या करना है, कुछ नहीं, वो सीधा ऑथ सर्विस को लेगा और डॉट करके जो भी मेथड मैं इसके अंदर बनाऊंगा उन सबका एक्सेस ले पाएगा। हाँ जी, तो ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग केस हो गया यहाँ पे। अब क्योंकि आपने न्यू कीवर्ड यूज़ कर लिया है तो ऑब्वियसली बात है आप कंस्ट्रक्टर वगैरह सब कुछ कॉल कर रहे हो, सारा यूज़ करोगे। अब जो नेक्स्ट प्रॉब्लम है वो ये है कि देखो, एक तो चाहिएगा क्लाइंट और एक बनाना पड़ेगा अकाउंट, क्योंकि सारे मेथड्स जो है ना वो अकाउंट पे ही एक्चुअली में लगते हैं। जैसे डॉट क्रिएट है, डॉट लॉग आउट है, और भी यहाँ पे देखोगे तो काफ़ी मेथड्स हैं यहाँ पे।
कि किस तरह से आपको लॉगिन करना है, मैनेज यूज़र करना है, जो भी करना है, सारे के सारे मेथड्स उसी तरह से ही लगते हैं। आप फंक्शंस में भी देख सकते हैं और भी ईमेल एंड पासवर्ड यहाँ पे देखते हैं हम क्लिक करके, तो आप देखेंगे कि किस तरह से अकाउंट बन रहे हैं। तो डॉट क्रिएट हो रहा है, वेरिफिकेशन के अंदर डॉट क्रिएट वेरिफिकेशन हो रहा है, तो जो भी आपको काम करना पड़ेगा वो लगेगा इसी पे ही। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे आते हैं और सबसे पहले क्या करते हैं, दो हम प्रॉपर्टीज़ बना लेते हैं। तो पहली हमारे पास है प्रॉपर्टी, और पहली प्रॉपर्टी देखिए यहाँ पे भी क्या से बन रखी है, तो आप देखेंगे तो क्लाइंट को न्यू क्लाइंट करके बनाना पड़ता है और फिर आपके डॉट सेट एंड पॉइंट और ये सब लगाने पड़ते हैं। तो अभी हम क्या करते हैं, इसको सिंपली बोल देते हैं, क्योंकि हमने क्लाइंट और ये तो टॉप में एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर ही लिए हैं, तो हम सिंपली बनाते हैं क्लाइंट, और क्लाइंट कैसे बनेगा, न्यू क्लाइंट, ठीक है, क्लाइंट बन गया। अब जो है दूसरा चाहिए अकाउंट। अब देखिए अकाउंट कहने को तो मैं न्यू अकाउंट करके ये बना ही लेता, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, ये अकाउंट का मेरा वेरिएबल है सिर्फ, इसको इसी तरह से रखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि देखिए अकाउंट जो बन रहा है ना वो न्यू अकाउंट से तो बन रहा है, लेकिन एक क्लाइंट के पास पहले आपको set end point, set project ये बनाने पड़ेंगे। अच्छा, यहीं पे क्यों नहीं बना देता? यहाँ पे एक्चुअली बना के कोई सेंस नहीं है, क्योंकि ये आप बना तो लोगे आ, लेकिन वो क्लास के अंदर बाय डिफॉल्ट ही बन गया है। मैं चाहता हूँ, ये तो वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज है एक्चुअली में। जब ये ऑब्जेक्ट कोई बनाए तब यहाँ पे एक्चुअली में क्लाइंट बनना चाहिए, तब आपके पास प्रॉपरली एक अकाउंट का एक्सेस होना चाहिए। तो ऑब्जेक्ट जब बनेगा तब ऐसा कौन सा मेथड है जो अपने आप कॉल होता है जिसके अंदर मैं फंक्शनैलिटी रख सकूं, तो वहाँ पे मैं एक कंस्ट्रक्टर बना देता हूँ। तो ये लीजिए कंस्ट्रक्टर बन गया। अब इस कंस्ट्रक्टर के अंदर क्या करूँगा, सबसे पहले तो मैं क्लाइंट का रेफरेंस दूंगा, तो ऑब्वियसली बात है दिस यूज़ करना पड़ेगा। तो दिस डॉट क्लाइंट, तो ये दिस डॉट क्लाइंट लिया। अब इसके अंदर क्या कर सकते हैं, वो सारे मेथड यूज़ कर सकते हैं, डॉट सेट एंड पॉइंट और सेट प्रोजेक्ट। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे सीधा इसको बोल देते हैं, नेक्स्ट लाइन में लिख लेते हैं। तो सेट एंड पॉइंट और सेट प्रोजेक्ट हम यहाँ पे ले लेते हैं। ये सेट की हमारे पास नहीं है, इसको हम हटा देते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब क्योंकि कॉन्फ के अंदर मैंने एंड पॉइंट और प्रोजेक्ट आईडी ये लिख रखे हैं क्या, तो पहले हमें देखना पड़ेगा कॉन्फ के अंदर क्या क्या वेरिएबल्स है हमारे पास में। तो कॉन्फ के अंदर हमारे पास में, एक्चुअली मैं इसको क्लोज करते हैं, सेव करते हैं और कॉन्फ को भी ओपन करते हैं। तो मुझे पता है कि मुझे क्या क्या वेरिएबल चाहिएंगे। पहला तो appwrite URL चाहिएगा, तो कॉपी करके conf dot appwrite U R L, ये है मेरा एंड पॉइंट। सजेशन वहाँ पे गलत आए थे क्योंकि ए आई सजेशन कई बार गलत होते हैं। और प्रोजेक्ट आईडी चाहिएगा, तो एक्चुअली में प्रोजेक्ट आईडी का नाम क्या है, appwrite प्रोजेक्ट आईडी। तो इसको कॉपी करते हैं और यहाँ से हमने ये appwrite प्रोजेक्ट आईडी लिया, ठीक है। अब हमारे पास ये वैल्यू तो सेट हो गई है, दिस डॉट क्लाइंट के अंदर ये वैल्यू आ गई है। अब क्योंकि दिस डॉट क्लाइंट के अंदर ये वैल्यू आ गई है हमारे पास में, तो क्या करना पड़ेगा फर्दर, यहाँ पे लगाइए एक सेमी कॉलन और अब अकाउंट की वैल्यू को ऐड करिए। तो this dot account, new account और उसके अंदर एक क्लाइंट की वैल्यू दे दीजिए। तो अब एक्चुअली में आपके पास प्रॉपरली ये काम हुआ है। देखिए कोड वो का वही है, हमने लिया, बस थोड़ा सा हमने मॉडिफाई कर दिया है।
बेटर Code प्रैक्टिसेस के लिए। तो देखिए वो का वो काम है, क्लाइंट लिया, न्यू क्लाइंट लिया और ये set end point set project, और यहाँ पे भी अकाउंट लिया, न्यू अकाउंट से बनाया। तो ये ही काम किया है हमने, एग्जैक्ट का एग्जैक्ट काम, लेकिन हमने क्या करा है, क्लास के अंदर वो काम कर दिया जब भी उसका एक नया ऑब्जेक्ट बने। तो बस इतना सा हमारा javascript का बेसिक्स काम आया, बाकी हमारा डॉक्यूमेंटेशन, तो दोनों नॉलेज को हमने मिक्स कर दिया है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, एक अकाउंट बनाना है। तो देखिए अकाउंट बनाने का जो प्रोसेस है ना, बड़ा ही ईजी है। आप जाइए अकाउंट किस तरह से बना सकते हैं। यहाँ पे इसने मेथड दे रखा है कि आप क्या करो, सिंपली इसका नाम एक ये रख दो, ये अकाउंट डॉट क्रिएट के अंदर वैल्यूज़ पास कर दो, यूज़र आईडी दे दो एक यूनिक, और ईमेल दे दो, और जो भी पासवर्ड देना है वो दे दो, तो मैं सेट कर दूंगा। या और भी कोई फील्ड देना है तो वो फील्ड मुझे दे दो, मैं आपका अकाउंट बना दूंगा। लेकिन हम क्या चाहते हैं, हम डिपेंडेंसी नहीं चाहते। कभी हो सकता है appwrite को आपको चेंज करना पड़े, तो हर जगह एप्लीकेशन में जा जाके चेंज करोगे क्या? नहीं। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहीं पे एक दूसरा मेथड बना देता हूँ। उस मेथड के अंदर मैं क्या करूँगा, उस मेथड के अंदर सिंपली appwrite की जितनी सर्विसेज हैं उनको कॉल करूंगा, ताकि एक रैपर बना दिया है मैंने कि देखो आपको नहीं पता मैं under the hood appwrite use कर रहा हूँ, फायरबेस यूज़ कर रहा हूँ, मेरा डेटाबेस कुछ भी यूज़ कर सकता हूँ मैं। तो ये जो बनेगा ऑब्वियसली बात है असिंक बनेगा। असिंक क्यों बनेगा, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन में दे रखा था कि ये प्रॉमिस है, तो या तो आप प्रॉमिसेस यूज़ कर लीजिए या फिर असिंक अवेट यूज़ कर लीजिए, क्योंकि असिंक अवेट भी एक्चुअली में प्रॉमिसेस खत्म होंगे तभी। मैं असिंक अवेट इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि ये जब तक कंप्लीट नहीं होगा अकाउंट क्रिएशन मैं आगे नहीं जाना चाहता, तो मैं असिंक अवेट यूज़ कर लेता हूँ। इस मेथड का नाम मैं देता हूँ क्रिएट अकाउंट। अब जो भी इस सर्विस को यूज़ करेगा उसको नहीं पता कि इसके अंडर द हुड क्या रहा है, उसको तो पता है कि एक ये सर्विस है ऑथ सर्विस, इसके अंदर एक मेथड है क्रिएट अकाउंट, उसमें वैल्यूज पास कर दो तो अकाउंट बन जाता है। बस हमें appwrite का भी तो नहीं पता वो अंडर द हुड क्या कर रहा है, कैसे डेटाबेस में एंट्री कर रहा है, तो उसी तरह से हम काम करेंगे यहाँ पे। तो इसको कुछ पैरामीटर्स चाहिएंगे, उनको हम डीस्ट्रक्चर कर लेते हैं। तो मुझे चाहिएगा एक ईमेल, और मुझे चाहिएगा एक पासवर्ड, और मुझे चाहिएगा एक नेम। तो ये हमारे पास वैल्यूज़ आ गई है, इसको हम रिमूव करते हैं। तो ये वैल्यूज़ आ गई है, ईमेल, पासवर्ड और नेम हमने डिस्ट्रक्चर कर लिया। जो भी मेथड पास करेगा वो एक ऑब्जेक्ट देगा मुझे जिसके अंदर ये सारी वैल्यूज़ होगी। इतनी, इतना हमारे पास काम है। अब क्या है कि ये जो मेथड है ना, ये एक्चुअली में अकाउंट क्रिएशन वाला मेथड फेल भी हो सकता है। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन में नहीं मेंशन है, बट ये आपके फेल सेफ है, क्योंकि आप पढ़ के आए javascript, तो आपके फेल सेफ तो आपको लगाने ही पड़ेंगे। तो हम क्या करते हैं, इसको सिंपली ट्राई कैच में लेते हैं। तो ये हमारा ट्राई कैच सिंटैक्स हो गया। अब सबसे पहले तो यहाँ पे हमारे पास एक कैच है, तो ऑब्वियसली बात है आपको एरर यहाँ पे मिल रही है, तो एरर जो भी है उसको हम थ्रो कर देते हैं। तो थ्रो और एरर, आप चाहें तो और ग्रेसफुली हैंडल कर सकते हैं एरर को, बट यूजुअली बैकएंड के अंदर ही अच्छे से हैंडल हो जाती है, तो इसलिए ज़्यादा यहाँ पे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। बट अभी के लिए ठीक है, मान लेते हैं कि हमने ट्राई कैच में एरर्स तो हैंडल कर ली। अब क्या चीज़ ट्राई करनी है, देखो मुझे सबसे पहले क्या करना है, मुझे करना है अवेट। किस बात का अवेट करना है कि एक अकाउंट क्रिएट करने का। अकाउंट कहाँ से क्रिएट होता है, इससे, और इसका एक्सेस यहाँ पे है, तो इसको एक्सेस लेने के लिए क्या करना पड़ेगा, दिस डॉट अकाउंट, और उसके बाद जो मेथड है वहाँ पे डॉट क्रिएट मेथड। तो ठीक है, ये लीजिए डॉट dot create method. और क्रिएट मेथड के अंदर जो भी वैल्यूज़ मेरे पास है वो वैल्यूज़ मैं एज इट इज़ पास कर दूंगा। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, अगर आप डॉक्यूमेंटेशन अच्छे से नहीं पढ़ेंगे तो आपको पता है फर्स्ट फील्ड में यूज़र आईडी देना कंपलसरी है। सजेशन तो मुझे सिर्फ मिला है ईमेल, पासवर्ड और नेम का, हाँ वो तो ठीक है। सेकंड फील्ड आपका ईमेल ही होना चाहिए और थर्ड फील्ड आपका पासवर्ड ही होना चाहिए, लेकिन ये यूनिक आईडी कहाँ से लाएं? हाँ बहुत तरीके हैं, लेकिन हमें appwrite के अंदर ये आईडी मिला है और इस आईडी से एक्चुअली में यूनिक आईडी जनरेट हो सकती है। कैसे हो सकती है? बहुत ईजी है, आईडी को यूज़ करो, डॉट लगाओ और इसके अंदर यहाँ पे यूनिक आपको एक मेथड मिल जाता है, इस मेथड को कॉल कर दो, यहाँ कॉमा लगा दो, बस दैट्स इट. अब आपका फर्स्ट पैरामीटर जो है वो यूनिक आईडी हो गया है, फिर आपको ईमेल मिल गया है, पासवर्ड मिल गया और नेम, और भी आपको वैल्यूज़ देनी है तो आप दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब क्योंकि इसको अवेट करा रखा था तो एक वेरिएबल में होल्ड कर लेते हैं, तो इसको बोल लेते हैं यूज़र अकाउंट। ये लीजिए, अब यूज़र अकाउंट आपको मिल गया है, तो ये मेथड जिसने भी आपसे आ, काम में लिया है उसके अंदर ये बिहाइंड द सीन इंटरनली हमने ये मेथड काम में ले लिया, बट उसको कुछ वापस भी तो करोगे। पहले चेक करना पड़ेगा यूज़र अकाउंट एक्चुअली में क्रिएट हुआ है या नहीं हुआ। तो इफ एल्स सिंटैक्स यूज़ करते हैं हम बेसिक सा अपना क्लासिक इफ एल्स, और इसमें बोलते हैं कि अगर यूज़र अकाउंट एग्जिस्ट करता है तो यूज़र अकाउंट रिटर्न कर देंगे यूज़र का, ठीक है। तो यूज़र अकाउंट हमने रिटर्न कर दिया यहाँ पे, और अगर यूज़र अकाउंट एग्जिस्ट नहीं करता है यहाँ पे तो हम क्या करेंगे, तो हम उसको एक एरर रिटर्न कर देंगे। तो यहाँ पे जाते हैं हम ए रिटर्न, और एक्चुअली में इफ यूज़र अकाउंट एग्जिस्ट तो हम उसको क्या करते हैं, एक्चुअली uh, में एक और मेथड हम यहाँ पे करेंगे। वैसे चाहे तो हम यूज़र अकाउंट भी उसको रिटर्न कर सकते हैं, जो भी मेथड आए वो हैंडल कर लेगा, बट इस पे हम आते हैं एक्चुअली में, क्योंकि हमारा जो फ्लो है ना, हम क्या बनाना चाहते हैं, यहाँ पे कमेंट लिख देते हैं एक छोटा सा, call another method, another method. Actually में हम जो फ्लो बनाना चाहते हैं वो कैसा फ्लो है कि अगर यूज़र अकाउंट एग्जिस्ट करता है तो उसको लॉगिन भी करवाई दो ना। हाँ, आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप हो सकता है उसको एक सक्सेस मैसेज रिटर्न करना चाहते हैं कि हाँ account created successfully, now go to login. तो फ्रंट एंड में जो यूज़र जो भी हम कंपोनेंट वहाँ बनाएंगे तो अगर ऐसा रिस्पॉन्स मिलता है तो हम रीडायरेक्ट करा देंगे फोर्सफुली। बट मैं चाहता हूँ ऐसा नहीं, अगर उसका सक्सेसफुली अकाउंट बन गया है तो लॉगिन ही करा देते हैं सीधे, तो उसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। तो हम लॉगिन करा देंगे। अगर ये सब नहीं हो रहा है तो जो भी उस यूज़र अकाउंट के अंदर वैल्यू आई है तो उसके हिसाब से हम देख लेंगे। तो अभी तो हम यूज़र अकाउंट को रिटर्न कर देते हैं यहाँ पे, तो यूज़र अकाउंट। अब हो सकता है यूज़र अकाउंट के अंदर नल वैल्यू आई हो कि अकाउंट क्रिएट ही नहीं हुआ, तो उस हिसाब से हम हैंडल कर लेंगे, जो भी इस मेथड को कॉल करेगा उसको हम डॉक्यूमेंटेशन प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। अब सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ बात आप यहाँ देखिए कि यहाँ पे हम इसके अंदर क्या करेंगे वो तो देख लेंगे, बट सपोज करिए किसी दिन आपका ऐसा काम आया कि जहाँ पे आपको ये वाला सर्विसेज यूज़ ही नहीं करनी है, तो कुछ नहीं, यहाँ पे कंस्ट्रक्टर वगैरह चेंज कर दीजिए, फायरबेस के या जिसके भी आपको लगाने हैं वो लगा दीजिए, और यहाँ पे अंडर द हुड चेंजेस कर दीजिए। लेकिन यूज़र से आप वही पैरामीटर मांग रहे हैं। अब उस पैरामीटर को आप appwrite पे भेज रहे हैं, आपके कस्टम किसी सर्विस पे भेज रहे हैं जो बैकएंड आपने बनाया है, या फिर फायरबेस पे भेज रहे हैं, इसका कोई लेना देना नहीं है, आपकी बाकी एप्लीकेशन एज इट इज़ चलेगी। तो ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, काफ़ी हायर लेवल पे यूज़ होता है प्रोडक्शन ग्रेड ऐप में। हमने क्या करा, हमने कुछ नहीं, बस एक असिंक क्रिएट अकाउंट मेथड बनाया। इसी तरह से अलग अलग मेथड भी बना सकते हैं। अब देखिए हम यहाँ पे वापस से एक और मेथड बना देते हैं, इसका नाम रख देते हैं लॉगिन। लॉगिन में क्या चाहिएगा, ईमेल और पासवर्ड। ईमेल और पासवर्ड सजेशन काफ़ी अच्छे मिल रहे हैं <laughs> लेकिन फिर भी हम लिखते हैं वही अपना सेम ट्राई कैच। तो ये लीजिए ट्राई कैच, एरर आया, एरर के अंदर हमने क्या करा, सिंपली कर दिया थ्रो एरर, ठीक है जी। ट्राई कैच में क्या करना चाहेंगे, वही सबसे पहले तो अवेट कराना पड़ेगा और उसके बाद दिस डॉट और क्लाइंट से नहीं अकाउंट से, क्योंकि डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं, सजेशन पे हमेशा मत जाइएगा। और हमने बोला क्रिएट सेशन। देखिए ये नहीं यूज़ करना है क्योंकि आपको डॉक्यूमेंटेशन में पढ़ना पड़ेगा कौन सा वाला मेथड आप यूज़ करना चाहते हैं। तो काफ़ी आपके पास ईमेल पासवर्ड के मेथड्स हैं। तो क्रिएट तो हो गया है, लेकिन लॉगिन वाला हमें देखना पड़ेगा। तो एक्चुअली मैं सर्च कर लेते हैं हम यहाँ पे लॉगिन, यहाँ पे तो एक ही है, तो हम जाते हैं एक्चुअली में ऑथेंटिकेशन के अंदर ईमेल पासवर्ड, ईमेल पासवर्ड से हमें लॉगिन करना है, तो इसको क्लोज करते हैं। ये रहा साइन अप, वेरिफिकेशन, लॉगिन। तो लॉगिन में देखिए यहाँ पे इसने बोल रखा है हमें मेथड है जो है क्रिएट ईमेल सेशन। तो सजेशन पे हमेशा मत जाइएगा। तो हमें चाहिए account dot create email session. इस ईमेल को क्या क्या चीज़ें चाहिए, आपका चाहिए सिर्फ ईमेल और पासवर्ड, दैट्स इट. तो यूज़र से हमने ईमेल और पासवर्ड मांग लिया है, जो भी इस सर्विस को यूज़ करेगा या इस मेथड को यूज़ करेगा इस सर्विस की, वो मुझे ये देगा। अब अगर हो गया है तो इसको हम सीधा ही रिटर्न कर देते हैं। आपकी मर्जी है, आप चाहें तो पूरा रिटर्न करिए, हो सकता है एक वेरिएबल में होल्ड करके रिटर्न करिए, तो मैं यहीं पे रिटर्न लिख देता हूँ, क्यों ही वेरिएबल में होल्ड करना है। जो भी इसका रिजल्ट आएगा वो डायरेक्ट ही रिटर्न कर देते हैं। और किस तरह से हैंडल करेंगे वो हम फ्रंट एंड के अंदर अभी जो लॉगिन वगैरह बनाएंगे पेजेस वो वहाँ पे हम देख लेंगे। तो अब पता है कि इस तरह से लॉगिन होता है और ईमेल पासवर्ड ये चाहिए। अब एक चीज़ बताइए, इस ईमेल पासवर्ड का एक्सेस तो आपके पास यहाँ पे भी है, तो यहाँ पे अगर कोई यूज़र का अकाउंट बन गया है तो सीधे ही यहाँ पे लॉगिन कॉल कर लो और यहाँ पे भी रिटर्न कर सकते हो आप वैल्यूज़ को। तो हम क्या करेंगे, दिस दिस डॉट लॉगिन और ईमेल आईडी, ईमेल और पासवर्ड आपके पास एक्सेस था तो आपने दे दिया। अब देखिए टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरह से फंक्शनैलिटी डिज़ाइन कर रहे हैं। मैं फंक्शनैलिटी ऐसे डिज़ाइन कर रहा हूँ कि अगर यूज़र का अकाउंट बन जाता है तो फिर लॉगिन कॉल कर लो और सीधा लॉगिन। अगर अकाउंट बना हुआ है, क्योंकि लॉगिन पेज भी तो बनाना है, तो वहाँ पे हम डायरेक्टली ये लॉगिन वाला मेथड कॉल कर लेंगे और सीधा काम हो जाएगा। तो इतना कुछ डिफिकल्ट था ही नहीं।
अच्छा, अब एक और यहाँ पे मेथड बनाना पड़ेगा, ठीक है। साइन अप तो हो गया यानी क्रिएट अकाउंट, और साइन इन भी हो गया, लॉग इन भी हो गया, लेकिन दो फंक्शनैलिटी और रहती है। एक तो लॉग आउट, मुझे पता है आपने गेस कर लिया है, कमेंट सेक्शन में बताओ अगर गेस कर लिया था तो। बट एक और है, मुझे ये भी जानना चाहिए कई बार कि कई बार जैसे होम पेज है, अगर मैं डायरेक्टली होम पे लैंड हुआ हूँ तो मुझे ये पता करना पड़ेगा कि मैं लॉग इन हूँ या नहीं हूँ, तो ये सब तो देखना पड़ेगा। हाँ, कैसे उसको यूज़ करेंगे वो अलग आ, बात है, अलग कहानी है हमारे पास, लेकिन एक्चुअली में देखना पड़ेगा कि आप लॉग इन हो या नहीं हो। तो सबसे पहले हम उसकी सर्विस बनाते हैं, एक मेथड बनाते हैं एक्चुअली में। तो हम बनाते हैं यहाँ पे एक असिंक और उसको नाम दे देते हैं गेट करंट यूज़र। तो इससे हमें मिल जाएगा करंट यूज़र। अब करंट यूज़र के लिए आपको ना कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं है, कोई मेथड में कुछ आर्ग्यूमेंट वगैरह पास करने की ज़रूरत नहीं है। हम सीधा का सीधा ये जो अकाउंट हमने बनाया इससे पूछ सकते हैं। हाँ, अकाउंट के पास इस तरह के मेथड्स हैं, जैसे पासवर्ड रिकवरी है और भी बहुत सारे सिक्योरिटीज़ हैं, तो और भी बहुत सारे इस तरह के मेथड है। जितना आप इस डॉक्यूमेंटेशन को पढ़ते जाओगे उतना आपको पता लगेगा। अब यहाँ पे अकाउंट की सर्विसेज को आप आके देख सकते हो। तो देखिए यहाँ पे आपको दे रखा है कि create account, create email session, और इसके बाद जे डब्ल्यू टी भी बना सकते हो। गेट अकाउंट भी दे रखा है कि आपको कोई अकाउंट को गेट करना हो तो किस तरह से करें। देखिए सिंपल सा मेथड है, यहाँ पे एक सिंपल सा ऑप्शन है अकाउंट डॉट गेट। तो बस ये यूज़ करते आपको एक प्रॉमिस मिल जाएगा और आपको वैल्यू मिल जाएगी कि अकाउंट है या नहीं है उस सेशन के अंदर आपके पास, क्योंकि ये सेशन बनाता है बाय डिफ़ॉल्ट। ओके, तो यहाँ पे कैसे करना है अब इसको, आ, बहुत ही आसान है, इतना Code तो आप कर ही सकते हो। ऑब्वियसली बात है ट्राई कैच में रैप करेंगे क्योंकि हो सकता है इश्यूज आ जाएं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सिंपल सा अपना ये थ्रो एरर, थ्रो सजेशन, ये लीजिए थ्रो एरर हो गया हमारे पास में। अच्छा, ट्राई कैच में आपने एरर तो कर लिया है, आ, लेकिन आप इसको अगर आपको और कस्टमाइज़ करना है तो आप कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। सपोज करिए आपको थ्रो एरर नहीं करना है तो आप सिंपल कॉन्सोल लॉग कर दीजिए यहाँ पे, इन केस अगर आपको उससे प्रॉब्लम हो रही है तो हम यहाँ पे एक कस्टम एरर दे सकते हैं, appwrite और एरर या ऐप राइट सर्विस के अंदर हमारे पास एरर है, कोलन कोलन इस तरह से। तो हम देख लेते हैं गेट करंट यूज़र के अंदर हमारे पास ये एरर है और error as it is console log कर दी। आपको थ्रो नहीं करना है, आपको कॉन्सोल लॉग करना है, आप उस तरह से भी देख सकते हैं। अच्छा, ट्राई के अंदर क्या करना पड़ेगा, बहुत ही सिंपल है, कुछ भी नहीं, सीधा का सीधा पहले तो अवेट लगाओ क्योंकि असिंक मेथड है, और this dot account dot get, तो आपको जो भी वैल्यू मिलेगी हम इसको डायरेक्टली रिटर्न कर देते हैं। क्या वैल्यू मिलेगी उसको हम फ्रंट एंड में चेक करेंगे, उसको साथ हम देखेंगे। ये तो काम हो गया जब अपना ट्राई कैच हो रहा है। अगर यहाँ से कुछ वैल्यू नहीं मिली या फिर इसमें कुछ मिला ही नहीं, ये तो देखिए उस केस में कि आप रीच आउट ही नहीं कर पाए सर्विस को। लेकिन अभी हमने वो केस हैंडल नहीं करा है कि अकाउंट जब मिला ही नहीं तो, क्योंकि हमने तो डायरेक्ट ही रिटर्न कर दिया। हाँ, अगर if else यहाँ पे लगाता तो ईजिली हैंडल कर देता कि अगर अकाउंट मिला है तो उसको हैंडल कर दो, अगर अकाउंट नहीं मिला है तो फिर आप उसको कुछ और रिटर्न कर दो। बट ईजियर तरीका क्या है, इस ट्राई कैच से आइए बाहर, यहाँ पे आ गए हम बाहर, और सिंपली क्या कर सकते हो आप, यहाँ पे आके रिटर्न नल कर दो। तो अगर यहाँ पे कुछ होगा ही नहीं तो भी रिटर्न वैसे नल ही होने वाला है, बट इन केस अगर मान लीजिए इस मेथड में किसी तरह से कोई ट्राई कैच में प्रॉब्लम आ जाती है तब भी आपका रिटर्न नल होगा। सपोज करिए एरर आ गया, पहुंचे ही नहीं, तो एरर में कोई वैल्यू अगर उसने रिटर्न कर दी गलती से तो प्रॉब्लम आ जाएगी। तो उस केस के लिए हम यहाँ पे कर रहे हैं। आपको अगर if else से अच्छा लगता है, वो फ्लो ज़्यादा बेटर लगता है, तो आप वो फ्लो कर लीजिए। ये सिर्फ फ्लो फ्लो की बात है, हम किस तरह से Code को देखिए, Code अगर समझ में आने लग गया ना एक बार, तो उसके बाद कुछ ज़्यादा है नहीं, बस डिस्कशन होता है, इस तरह के बोर्ड पे लिखा जाता है और आप सीधे ऐसे सर्विस बनाते हैं। अब देखिए लॉग आउट तो और भी ईजी है। आ, हम टॉप पे चलते हैं और देखिए ये हमारे पास सारे मेथड्स हैं, आपको जो भी यूज़ करना है आप यहाँ पे यूज़ कर लीजिए किस तरह से हैं। तो देखिए यहाँ पे एक्चुअली में हमारे पास जो है बाय डिफ़ॉल्ट मैंने आपको बताया था सेशंस हैं, सेशंस बनाता है। तो इसी तरह से आपके पास एक डिलीट सेशन है, डिलीट सेशन ही एक्चुअली में लॉग आउट है। तो आपको क्या करना है, बस अकाउंट डॉट डिलीट सेशन, कुछ भी नहीं चाहिए, तो आपका एक करंट सेशन डिलीट कर देता है। आप इसके अंदर वैल्यू स्ट्रिंग में करंट भी पास कर सकते हो या फिर आप लिस्ट ऑफ सेशंस भी दे सकते हो। वो हम कभी और किसी प्रोजेक्ट में देखेंगे जब हम एक बार और रिवीजन करेंगे कभी फ्यूचर में, क्योंकि मुझे पता है आप रिक्वेस्ट तो करोगे और आप रिक्वेस्ट करोगे तो मैं ऑब्वियसली बात बनाऊंगा। तो हम यहाँ पे देख लेते हैं असिंक। अब हमें मेथड बनाना है एक सिंपल सा लॉग आउट, ये हमने बना दिया लॉग आउट, ये लीजिए मेथड। अब उप्स, कहाँ गया हमारा लॉग आउट, ये रहा। तो इस लॉग आउट के अंदर क्या करना है, वही ट्राई कैच तो हम करेंगे ही करेंगे, उसमें तो कोई इफ़ बट है ही नहीं। अभी आपको पता है कॉन्सोल लॉग हो जाएगा, यहाँ पे आपको कॉन्सोल लॉग करना है तो कॉन्सोल लॉग करिए। appwrite सर्विस लॉग आउट के अंदर इशू है, लॉग आउट एरर है और error as it is console log कर लिया है। लेकिन ट्राई में क्या करना पड़ेगा, ऑब्वियसली बात है अवेट तो करना ही पड़ेगा। और आप क्या करिए, this dot account delete session, आप चाहें तो करंट वैल्यू पास कर सकते हैं या फिर आप क्या कर सकते हैं, डिलीट सेशन की जगह एक और मेथड है यहाँ पे, गौर से देखिएगा, ये है डिलीट सेशंस, एक हैंड में इसमें एस है। अगर आपको एक ही पर्टिकुलर सेशन डिलीट करना है तो उसके लिए भी मेथड है। तो ये सेशंस है जो हमने यूज़ करा है और एक है डिलीट सेशन, उसके अंदर आप वैल्यू यहाँ पे दे सकते हैं सेशन आईडी या फिर करंट भी दे सकते हैं। अ, हम एक्चुअली में सेशंस यूज़ करेंगे ताकि सारे ही सेशन डिलीट हो जाएं, जितने भी यूज़र ने जहाँ जहाँ से भी जिस भी ब्राउज़र से लॉगिन कर रखा है। हाँ, ऑल भी दे सकते हो यहाँ पे, बट अभी यहाँ पे नहीं देना है क्योंकि वो सजेशन गलत है, सिर्फ सेशंस ही देना है यहाँ पे। ठीक है, तो ये हमारे पास हो गया एक असिंक सर्विस बना दी हमने लॉग आउट और सीधा काम हो गया। अब देखिए इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो भी हमने यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट पास करा है, ये ऑब्जेक्ट के डायरेक्ट डॉट से एक्सेस है सारी चीज़ें। तो डॉट लॉग आउट यूज़ कर सकता हूँ, डॉट करंट यूज़र यूज़ कर सकता हूँ, dot log in, dot create account. और सबसे अच्छी बात यह है कि सर्विसेज इस तरह से बनाई गई है कि अंडर द हुड क्या हो रहा है वो सिर्फ इस फाइल को पता है। तो जो भी चेंजेस होंगे वो इसी फाइल में होंगे कल को अगर एप्लीकेशन चेंज होती है या कोई आपकी बैक एंड सर्विस चेंज होती है तो। अगर फ्रंट एंड में आपके पास है तो फ्रंट एंड को कुछ नहीं पता, उसको बस यही मेथड कॉल करना है। आपको सिर्फ इतना सा ध्यान रखना है कि पैरामीटर्स हम वही लें। अब आप appwrite यूज़ करिए, फायरबेस यूज़ करिए, खुद का सेशन यूज़ करिए, जो आपको करना है करिए। ये हो गया हमारा एक फ्यूचर प्रूफ Code.
और हमने यहाँ पे सीधा लास्ट में एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट ऑथ सर्विस कर दिया। तो ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग एक केस है किस तरह से ऐसी सर्विसेज बनाई जाती है। अब ये हमने ऑथेंटिकेशन सर्विस बना दी। अच्छा, अब एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं, जब भी फ्यूचर में आपको कभी इस तरह का ऑथेंटिकेशन appwrite से करना पड़ेगा, आप as it is copy paste कर सकते हैं इस फाइल को, क्योंकि ये सब तो चाहिएगा ही और ये सारी हमारे पास अब सेव है। तो इस Code स्निपेट को कहीं सेव रख लीजिए और जब भी यूज़ करना है as it is copy paste करके यूज़ करिए। कभी और मेथड भी अगर लिखने पड़े तो इसी फाइल में लिखिए और उस फाइल को सेव रखिए। जब भी appwrite का कोई कॉन्ट्रैक्ट आए, प्रोजेक्ट आए, किसी भी कंपनी करना हो तो आपके पास स्निपेट में सारा सेव है। आ, देख लीजिए कोई डॉक्यूमेंटेशन में अपडेट हुआ या नहीं हुआ, वैसे रेयरली होता है। बस ये फ्यूचर प्रूफ Code हो गया आपका। अब जितनी बार ये Code लिखोगे उतनी बार काम आएगा, और जितनी बार एप्लीकेशन बनाओगे, दस बार Code लिखा तो वैसे ही आपको याद हो जाना है आधा, तो वैसे याद मत करिए, डॉक्यूमेंटेशन से देखिए। ठीक है, तो ये सर्विस हो गई हमारी एज it is appwrite की तैयार। ठीक है, appwrite की एक सर्विस तो तैयार हो गई, लेकिन अभी हमारे पास इतना ही नहीं है कि हम एक ही सर्विस से काम में लेंगे, क्योंकि देखिए डेटाबेस की सर्विस भी तो है। डेटाबेस के अंदर भी तो चीज़ें हम डाल रहे हैं यहाँ पे कि हम ये डेटाबेस है तो डेटाबेस के सारे कलेक्शंस का एक्सेस दे दो, एक कलेक्शन का एक्सेस दे दो, उसमें एडिट अपडेट करूँगा तो किस तरह से करूँगा, तो उसके अंदर भी हम थोड़ी सी बात करेंगे, थोड़ी सी चर्चा करेंगे। उसको मैं इतना एग्जैक्टली नहीं बनाऊंगा, बनाएंगे उसको भी इसी तरह से सर्विस के बेसिस पे बनाएंगे, बट इतना एग्जैक्ट नहीं बनाऊंगा क्योंकि मैं एक पोर्शन छोड़ना चाहता हूँ यहाँ पे ताकि आप उसको एक बेटर सर्विस बना पाएँ। काफ़ी हद तक करेंगे, बट फ्यूचर के लिए एक थोड़ा असाइनमेंट छोड़ना चाहता हूँ, तो इसलिए बनाएंगे एट्टी परसेंट तक हम बनाएंगे, ट्वेंटी परसेंट आपके लिए छोड़ा जाएगा वहाँ पे। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। काफ़ी शॉर्ट, मतलब ज़्यादा शॉर्ट तो नहीं, काफ़ी बड़े वीडियोज़ हैं, बट एक्चुअली में मैं इनको सेंसिबली डिवाइड कर रहा हूँ ताकि हर बार आपको अगर फ्यूचर में भी आना पड़े तो आप एक वीडियो देख के वहाँ से उतना मटीरियल दोबारा से ग्रैस्प कर पाएँ, क्योंकि बड़ा प्रोजेक्ट है, काफ़ी पहली बार कर रहे हैं, तो इसलिए स्लोली धीरे चीज़ों को लेके जा रहा हूँ ताकि आपको कॉन्फिडेंस आए। एक एक लाइन पे हम डिटेल डिस्कशन कर रहे हैं। तो कमेंट का टारगेट याद रखिएगा, बस 200 का ही कमेंट दे टारगेट दे रहा हूँ। पहले सोचा था ज़्यादा दूंगा, बट टू हंड्रेड के आप एक घंटे में कर देते हैं तो उसमें ज़्यादा मज़ा आता है मुझे। <laughs> तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो के अंदर।